हेलो डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। आज हम पढ़ने वाले हैं business study chapter number four class twelfth हमारा चला हुआ है, क्लास सेकंड चलेगी आज। फर्स्ट क्लास डाल चुका हूँ मैं यूट्यूब पे, आप पहले वो देख सकते हैं। आज की क्लास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज हम पढ़ने वाले हैं प्लानिंग चैप्टर के अंदर प्लानिंग प्रोसेस क्या होता है। वेरी इंपॉर्टेंट, एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्लानिंग प्रोसेस के अंदर सात चीज़ें इंक्लूड होती हैं। ये सेवन चीज़ें आपको एज it is याद करनी पड़ेंगी, हेडिंग बिल्कुल चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। सेटिंग ऑब्जेक्टिव, पहला काम ऑब्जेक्टिव सेट करना, उसके बाद डेवलपिंग प्रीमाइसिस, उसके बाद identifying alternative course of action, उसके बाद evaluating the alternative course of action, ठीक है ना, selecting an alternative, implementing the plan, और लास्ट है अपना फॉलोअप एक्शन। इसके ऊपर नॉर्मली केस स्टडी आती है, वो किसी भी तरीके से पूछ सकते हैं और ये थ्योरी के रूप में भी आ सकता है आपका वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। चलिए इसको डिटेल में डिस्कस करते हैं वन बाय वन करके। प्लानिंग प्रोसेस के अंदर सबसे पहला पॉइंट है सेटिंग ऑब्जेक्टिव। इसके अंदर क्या होता है, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन जो होती है या कोई बिजनेस जो होता है वो अपना टारगेट सेट करता है, यानी कि ऑब्जेक्टिव सेट करता है, ठीक है ना, कि भाई उस क्या क्या अचीव करना चाहता है। Objective specify what organisation want to achieve, कि ऑर्गेनाइजेशन क्या अचीव करना चाहती है, उसका टारगेट क्या है बेसिकली, क्लियर है। उसके बाद सेकंड जो है इसकी प्रोसेस के अंदर सेकंड जो पॉइंट आपको लिखना है वो है डेवलपिंग प्रीमाइसिस। डेवलपिंग प्रीमाइसिस का मतलब होता है कि इसके अंदर कुछ अजम्पशन हम लोग लेके चलेंगे, सर्टन अजम्पशंस, क्योंकि हम बात कर रहे हैं फ्यूचर के लिए, क्योंकि प्लानिंग फ्यूचर से रिलेटेड होती है, इसलिए there are certain assumptions, कुछ अजम्पशंस हम लेके चलेंगे। यहाँ पर प्रीमाइसिस की अगर हम बात करें तो दो तरीके की प्रीमाइसिस बताई गई है। एक होता है इंटर, इंटरनल प्रीमाइसिस और एक होता है एक्सटर्नल। इंटरनल के अंदर कैपिटल, लेबर, रॉ मटेरियल, और एक्सटर्नल के अंदर गवर्नमेंट जो पॉलिसी बनाती है, कस्टमर का टेस्ट कैसा है, ठीक है ना, ये सब चीज़ें आती हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट पढ़ने वाले हैं हम लोग इसके अंदर थर्ड, यानी कि process number point number three के अंदर, प्रोसेस के अंदर हमें क्या लिखना है, identifying alternative course of action. Identifying alternative course of action. अब जैसे मैंने एग्जांपल दे रखा है यहाँ पे, there are many way to achieve the objective. Objective को यानी टारगेट पूरा करने के बहुत सारे तरीके होते हैं, तो आप कौन सा तरीका अपनाओगे, ठीक है ना, वो आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है ना, जो आपके लिए बेस्ट हो, है ना। जैसे एग्जांपल के तौर पर sales could be increase through any of the following way. अब मान लेते हैं कोई ऑर्गेनाइजेशन है, कोई बिजनेस है, वो अपनी सेल्स इंक्रीज करना चाहते हैं। अब सेल इंक्रीज करने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, जैसे मैंने बता रखे हैं एक दो तीन चार मैंने जैसे तरीके लिख रखे हैं यहाँ पे। तो अब देखना ये कि आप कौन सा तरीका इसमें सिलेक्ट करोगे ना, आइडेंटिफाई कर लो पहले अल्टरनेटिव कोर्स ऑफ एक्शन, यानी कौन कौन से तरीके से आप अपनी सेल इंक्रीज कर सकते हैं इस तरीके से। उसके बाद क्या है, evaluating the alternative course of action, ठीक है ना। Positive and negative aspect of each and every proposal need to be evaluated. इसके अंदर ये देखते हैं, अगर हम कोई एक अल्टरनेट चूज करते हैं तो हम ये देखेंगे कि इसका पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों एस्पेक्ट हमें ध्यान रखने हैं, तभी उस प्रपोजल को हम एक्सेप्ट करेंगे, उस अल्टरनेटिव को हम सेलेक्ट करेंगे, है ना, इस तरीके से। ओके, अब आगे चलते हैं पॉइंट नंबर फाइव के अंदर आपको क्या लिखना है, सिलेक्टिंग एन अल्टरनेटिव। अब आप क्या करेंगे, जब ये सब चीज़ें देख लेते हैं आप, पॉजिटिव नेगेटिव एस्पेक्ट देख लेते हैं, जो अल्टरनेट आपने सेलेक्ट करना है, उसके बाद, ठीक है ना, real point of decision making, यहाँ यहाँ पे हम डिसीजन लेते हैं कि भाई कौन सा सबसे बेस्ट है। तो बेस्ट प्लान हम लोग has to be adopted and implemented, ideal plan most feasible and profitable and with least negative consequences. मतलब हमें ऐसा प्लान बनाना है, ऐसा अल्टरनेट हमें सेलेक्ट करना है जो कि क्या हो, ठीक है ना, हमारे लिए बेस्ट हो, ठीक है। हमें हर तरीके से देखना पड़ेगा कि पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों तरीके से सोच के। अब उसके बाद नेक्स्ट आता है उसके अंदर implementing the plan. Implementing the plan जो ऊपर हमने सेलेक्ट किया है, अब उसको इम्प्लीमेंट करने का टाइम आ गया है। Putting the plan into action, है ना, इसको बोलते हैं putting the plan into action, ठीक है ना। ओके, अब आता है last follow up action. Follow up action का मतलब होता है जो भी प्लान आपने बनाया है अब आप उसको मॉनिटर करना है आपको। इसके अंदर क्या करते हैं हम, मॉनिटर करते हैं उसको, देखते हैं कि क्या ये अकॉर्डिंग टू हमने जैसे हमने सोचा था वैसे ही हो रहा है या नहीं हो रहा है, इस तरीके से। तो ये है। अब चलते हैं नेक्स्ट के अंदर। अब हम और पढ़ने वाले हैं आज next types of plan. Types of plan बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसके पेपर में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, केस स्टडी आती है, ठीक है, तो आप इसको भी सीरियसली देखेंगे। टाइप्स ऑफ प्लान के अंदर अगर हम बात करें तो दो तरीके के प्लान यहाँ पे होते हैं, जैसे मैंने दिखा रखा है। एक सिंगल यूज प्लान होता है, एक स्टैंडिंग प्लान होता है, है ना। सिंगल यूज प्लान मतलब एक बार प्लान बनाया, एक बार यूज कर सकते हैं, उसका बार बार यूज नहीं कर सकते, ऐसे, है ना। और स्टैंडिंग प्लान मतलब जिसका बार बार यूज कर सकते हैं, है ना। तो इसके अंदर सिंगल यूज प्लान के अंदर दो चीज़ें हम पढ़ने वाले हैं, बजट और प्रोग्राम। और यहाँ पे स्टैंडिंग प्लान के अंदर हम लोग छह चीज़ें कवर करेंगे, ऑब्जेक्टिव, स्ट्रेटजी, पॉलिसीज, प्रोसीजर, ठीक है ना, मेथड्स एंड रूल्स, डिटेल में देखने वाले हैं। तो चलिए इसको डिटेल में पढ़ते हैं वन बाय वन करके। पहले हम पढ़ेंगे सिंगल यूज प्लान क्या होता है, तो आइए देखते हैं इसको। तो यहाँ पे आ जाते हैं, ये हम स्क्रीन लगा दी मैंने। तो पहले हम पढ़ेंगे सिंगल यूज प्लान।
और इसके डिटेल में दोनों पॉइंट है ना। तो सिंगल यूज प्लान का मीनिंग लिखना है पहले आपको, अगर थ्योरी का क्वेश्चन आता है तो। तो these plans have connected with some special problem, है ना। ये ऐसे प्लान होते हैं जो किसी एक पर्टिकुलर प्रॉब्लम के लिए बनाए गए हैं। कोई प्रॉब्लम आई हमारे सामने, कोई स्पेशल प्रॉब्लम, और उसके लिए हमने एक प्लान बनाया। अब प्रॉब्लम खत्म तो प्लान भी खत्म, ठीक है। आगे कहता है these plan end moment as problem are solve, मतलब जैसी ही प्रॉब्लम खत्म वैसे ही प्लान भी खत्म। I hope clear होगा, इसलिए इसको सिंगल यूज प्लान बोला गया। अब इसके अंदर दो चीज़ें, जैसा कि हमने पढ़ा था, इसके अंदर दो चीज़ें हम पढ़ने वाले हैं डिटेल में। वो दो चीज़ें कौन कौन सी है, पहले तो पढ़ेंगे बजट, उसके बाद हम पढ़ेंगे प्रोग्राम, ठीक है। तो बजट की अगर हम बात करें तो बजट एक ऐसा स्टेटमेंट होता है, आप गवर्नमेंट बजट चैप्टर भी तो पढ़ते हैं ना इकोनॉमिक्स के अंदर, तो वहाँ पे भी पढ़ा था कि बजट क्या होता है, एक स्टेटमेंट होता है ना, एक ऐसी स्टेटमेंट जिसमें expected result in numerical terms लिखा रहता है। जैसे सेल्स का बजट बनाते हैं, बिजनेस क्या करते हैं, सेल्स का बजट बनाते हैं, किस महीने में कितनी सेल्स होएगी, एक्सपेक्टेड लिखते हैं, ये सब एस्टिमेशन बेस्ड होता है ना। अब जैसे कि प्रोग्राम, प्रोग्राम क्या होता है, प्रोग्राम बेसिकली क्या होता है कि डिटेल में लिखते हैं, ये भी स्टेटमेंट है, ये भी स्टेटमेंट है, लेकिन ये डिटेल स्टेटमेंट है, समझ रहे हो, जिसमें बहुत डिटेल में चीज़ें लिखी रहती हैं कि भाई मंथ में डे, जैसे कि डेली बेसिस पे है ना, कितनी कितनी सेल्स होएगी, इस तरीके से। A program is a single use plan, ये तो हमें पता ही है क्योंकि उसके टाइप्स पढ़ रहे हैं, ठीक है। कंटेनिंग द डिटेल स्टेटमेंट, ये डिटेल स्टेटमेंट है अबाउट द प्रोजेक्ट, है ना, outlining the objective, policy, procedure, rule, human resources, सब चीज़ें उसके अंदर लिखी रहती हैं। अब आगे चलते हैं नेक्स्ट, ये जो स्टैंडिंग प्लान है इसके ऊपर केस स्टडी बहुत ज़्यादा आती है, बहुत ध्यान से देखेंगे, ठीक है ना। स्टैंडिंग प्लान, इसमें सबसे पहले क्या है, these plans are formulated once, एक बार बनाए जाते हैं और उनका बार बार यूज कर सकते हैं, ठीक है ना। जबकि सिंगल यूज में क्या होता था, एक पर्टिकुलर प्रॉब्लम के लिए हमने एक प्लान बनाया और जैसे ही प्रॉब्लम खत्म प्लान भी खत्म, ठीक है। अब उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट, इसकी टाइप्स, इसके अंदर छह चीज़ें मैंने आपको बताई थी। सबसे पहले पढ़ेंगे हम लोग ऑब्जेक्टिव क्या होता है, तो ऑब्जेक्टिव के बारे में देखते हैं। ऑब्जेक्टिव को मैं पहले ही बता चुका हूँ, ऑब्जेक्टिव का मतलब है टारगेट क्या है हमारा, ठीक है ना, ऑर्गेनाइजेशन का टारगेट क्या है उसे बोलते हैं ऑब्जेक्टिव। जैसे एग्जांपल, एक कंपनी अपना ऑब्जेक्टिव सेट कर सकती है कि हमें अपनी सेल्स इंक्रीज करके 500 करोड़ करनी है, 5000 करनी है, है ना। और जो भी टारगेट आप रखें वो अचीवेबल भी होना चाहिए, ठीक है ना, हम अचीव कर सकें, मेजरेबल होना चाहिए, ये ज़रूर ध्यान रखना है, ठीक है। ऐसा टारगेट नहीं रख सकते जो पॉसिबल ही ना हो अचीव करना, ये, ये कहना चाहता है ये बेसिकली, है ना। अब दूसरा पॉइंट है strategy, very important question, important है, केस स्टडी आती है इसके ऊपर बहुत ज़्यादा स्ट्रेटेजी का पॉइंट। स्ट्रेटेजी क्या होता है, कंप्रहेंसिव प्लान, कंप्रहेंसिव मतलब बहुत ही डिटेल में, है ना, comprehensive plan Which consider business environment, ठीक है। कॉम्प्रिहेंसिव प्लान मतलब प्लान भी इस तरीके से बनाया है जिसके अंदर बिजनेस के एनवायरनमेंट को कंसिडर करते हैं। बिजनेस एनवायरनमेंट चैप्टर हमने पढ़ा था, मैंने आपको बताया था बिजनेस एनवायरनमेंट का मतलब होता है वे फैक्टर्स जो बिजनेस के बाहर हैं और बिजनेस को इन्फ्लुएंस करते हैं और बिजनेस का उनके ऊपर कंट्रोल नहीं है। इसके अंदर तीन डायमेंशन है जो आपको याद होने चाहिए। पहला, इसके अंदर पहला क्या करते हैं, डिटरमाइनिंग लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव, है ना। क्या डिटरमाइन करते हैं कि लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव क्या है बिजनेस का। Adopting a particular course of action to achieve the objective, है ना। Allocating the resources necessary to achieve the objective, resources को एलोकेट करते हैं, है ना। आगे चलते हैं, नेक्स्ट और कवर करने वाले हैं। ये चैप्टर आज की क्लास में ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। और आप और भी चैप्टर देख सकते हैं, chapter number one, chapter number two, chapter number three आपके डल चुके हैं यूट्यूब पर डिटेल में, ठीक है। और हर चैप्टर के अंदर मैंने आपको बता भी रखा है कि ये क्वेश्चन है जो पेपर के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वो ज़रूर करके जाने हैं, वो बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे आप, ठीक है। तो चलिए चलते हैं, अब पढ़ने वाले हैं पॉलिसीज क्या होता है। तो पॉलिसीज कुछ नहीं होती है, जनरल स्टेटमेंट्स होती हैं which are decided for guidance of employees. Employees को गाइड करने के लिए, ठीक है, बनाई जाती हैं पॉलिसीज बेसिकली, है ना। जैसे कि मान लेते हैं टॉप मैनेजमेंट बनाता है पॉलिसी, है ना। टॉप मैनेजमेंट ने पॉलिसी बनाई कि भाई हम सिर्फ कैश बेसिस पे सेल करेंगे, है ना, उधार पे बंद कर रहे हैं, तो इस तरीके से वो पॉलिसी बन जाती है। प्रोसीजर क्या होता है बेसिकली? प्रोसीजर कुछ नहीं होता है, किसी भी काम को करने का एक सीक्वेंस प्रोसीजर कहलाता है, है ना। मेथड्स क्या होता है, ठीक है ना, किसी भी काम को करने के बहुत सारे तरीके होते हैं, उन्हें मेथड बोलते हैं। How different activities of procedure are completed, more detail the procedure, है ना। अगर इसी को डिटेल में बना दे तो प्रोसीजर बन जाता है। रूल्स क्या होता है? रूल्स बेसिकली, रूल्स का मतलब सिर्फ इतना है, क्या करना है भाई, क्या नहीं करना है। जैसे फैक्ट्री के अंदर लिखा रहता है कि कोई स्मोकिंग नहीं, नो स्मोकिंग जोन, ऐसा लिखा रहता है ना, नो स्मोकिंग इन फैक्ट्री, है ना। तो ये रूल हो गया। तो रूल का मतलब होता है क्या करना है, क्या करना नहीं है बेसिकली, है ना। तो इसके अंदर कौन-कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है एक बार मैं आपको बता दूं डिटेल में, आपको तीन क्वेश्चन दिखा देता हूं इसके अंदर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वही आपको करने हैं, ठीक है ना। आप चाहो तो पूरा चैप्टर तो मैंने कराया है ही, लेकिन ये हैं जो पेपर के अंदर सबसे ज़्यादा एग्जाम के अंदर आज तक पूछे गए, यही तीन क्वेश्चन आते हैं। पहला फीचर्स कर लेना आप, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैंने करा भी दिया है, आप इसके नोट्स लिख लेना, पिछला वीडियो देख लेना आप, तीन, है ना। अब लिमिटेशंस मोस्ट इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, दो क्वेश्चन हो गए। अब इसके बाद आ जाते हैं question number three, planning process बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्लानिंग प्रोसेस का क्वेश्चन बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। मैं आपको कई सारे चैप्टर कराऊंगा जिसमें प्रोसेस हम पढ़ेंगे, थ्योरी का क्वेश्चन भी आ सकता है, ठीक है ना। एक प्रोसेस तो पक्का थ्योरी भी आ सकती है, ठीक है। अब आगे चलते हैं, तीन क्वेश्चन हो गए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, लेकिन अगर इसके अलावा अगर आप करो तो याद करो, ये मैंने अभी टाइप्स ऑफ प्लान कराए हैं आपको। इसके अंदर जो स्टैंडिंग प्लान है ना, ये जो ये छः पॉइंट है, ये जरूर करना आप। ऑब्जेक्टिव क्या होता है, स्ट्रेटेजी क्या होता है, पॉलिसी, प्रोसीजर, मेथड्स, रूल्स, है ना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनके ऊपर केस स्टडी बहुत ज़्यादा आती है। तो तीन क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आप ये भी करेंगे क्योंकि इसके ऊपर भी केस स्टडी बहुत ज़्यादा आती है। I hope clear है। आज के लिए इतना ही, ठीक है ना। दो क्लास के अंदर चैप्टर हमने ख़त्म कर दिया है, मिलते हैं एक नए चैप्टर के साथ, ठीक है।
वीडियो को लाइक करें और चैनल को करें सब्सक्राइब। बाय।